Welcome Amar sir के क्लास में आप सबों का स्वागत है। आज मैं partnership, साझेदारी, इस पर ब्रह्मास्त्र सवाल बात करने जा रहा हूँ। ये एक लंबा वीडियो है, वैरायटी ऑफ questions हैं। students ने जिस तरह के डिमांड्स किए हैं, उनको जो ज़रूरत है, active partner, sleeping partner, different conditions में partnership के questions, उन सबों को मैंने लिया है। हिंदी में भी है, इंग्लिश में भी है। आप सबों को बहुत मज़ा आएगा। चलिए आइए शुरू करते हैं आज के सेशन की। ऐप amar sir maths दिखता है, इस पर 50% प्लस 20% का एक ज़बरदस्त ऑफ चल रहा है। आज लास्ट डे है, जो लोग भी इसमें जुड़ना चाहते हैं उनके लिए यह एक सुनहरा अवसर है। डिफरेंट कोर्सेस हैं जो इस पर चल रहे हैं, live course, prime subscription, ETC। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि YouTube के मेरे वीडियो सफिशियंट हैं और वो आपको पास कराएंगे। तो चलिए तैयार हो जाइए आज के सेशन के लिए। एक बहुत ही शानदार सेशन होने वाला है। इसके concept का जहाँ तक सवाल है, आप जानते हैं कि यदि सारे कंडीशन सेम रहें तो कैपिटल के रेशियो में प्रॉफिट का डिस्ट्रीब्यूशन होता है, और सेम न रहें यानी कि टाइम यानी कि एक्टिव पार्टनर ETC, तो उसके अनुसार हम ऑपरेट करते हैं। और अगर टाइम सेम नहीं रहे तो हम किस रूप में यूज़ करते हैं, इस रूप में यूज़ करते हैं कि कैपिटल इनटू करस्पॉन्डिंग टाइमिंग, इसका जो रेशियो होता है यही प्रॉफिट का रेशियो होता है। कुछ इस तरह से देखिए, इसको मैंने बार बार बताया हुआ है किसने कितना पैसा लगाया कितने समय के लिए, इसका जो प्रोडक्ट होगा उसी के रेशियो में प्रॉफिट होगा। अदरवाइज जब कैपिटल या टाइमिंग निकालेंगे तो प्रॉफिट बाय कैपिटल या प्रॉफिट बाय टाइमिंग। फार्मूला के नाम पर ये तीन फार्मूला हैं, पर ये फार्मूला नहीं है, दरअसल concept है। तो चलिए चलते हैं, क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है। Anu is a working partner, मतलब वो काम भी करता है, मतलब जो पैसा लगाएगा उसके एवज में जो मिलेगा प्लस कुछ काम करने के एवज में भी मिलेगा। And Vimla is a sleeping partner, मतलब वो सिर्फ पैसा लगाती है, काम नहीं करती। In a business Anu puts in rupees 5000 and Vimla puts in rupees 6000। Business शुरू होता है। अनु ने 5000 लगाया, बिमला ने 6000। Anu receives 12.5% of the profit for managing the business, यानी जो भी प्रॉफिट होगा भाई उसका 12.5% यानी 1/8 जाएगा अनु को बिजनेस चलाने के एवज में, और जो बाकी बचेगा 87.5% वो कैपिटल के रेशियो में बटेगा। टाइमिंग देखते हैं, तो टाइमिंग के बारे में कुछ नहीं है। The rest is divided in the proportion of the capitals. What does each get out of total profit of rupees 880। बनाने का यहाँ पर एक सबसे अच्छा तरीका यह है कि एज वर्किंग पार्टनर एज वर्किंग पार्टनर, भाई वो काम करती है ना अनु, तो अनु जी को मिलेगा वन बाई एट, साढ़े बारह परसेंट मतलब one by eight of rupees eight hundred eighty, देखिए यानी कि रुपीज हंड्रेड एंड टेन ये मिलेगा। रेस्ट सेवन हंड्रेड सेवेंटी का डिस्ट्रीब्यूशन होगा कैपिटल के रेशियो में। तो देखिए ये अनु है और ये बिमला है, कैपिटल का रेशियो फाइव इज टू सिक्स है, तो टोटल क्या हुआ, टोटल जो कि इनके बीच बटना है वो eleven, eleven is equivalent to rupees seven hundred seventy. जल्दी बताइए, तो फाइव का मतलब क्या और सिक्स का मतलब क्या? फाइव का मतलब देखिए सेवन टाइम्स है, तो यहां पर बोले इलेवन से जैसे बोले सेवेंटी टाइम्स, तो ये रुपीज थ्री फिफ्टी, रुपीज फोर ट्वेंटी। लेकिन अनु को और भी मिलेगा, क्या मिलेगा? ये जो वर्किंग पार्टनर है वो, तो अनु का जो पार्ट हुआ वो हुआ रुपीज हंड्रेड एंड टेन प्लस कैपिटल के रेशियो में रुपीज थ्री फिफ्टी, यानी कि रुपीज फोर सिक्सटी। जबकि बिमला जो है उनको क्या मिलेगा? रुपीज फोर ट्वेंटी। बताइए ये समझ में आया? यानी four hundred sixty rupees and four hundred twenty rupees. Clear? देखिए एक बार आगे बढ़े अगले क्वेश्चन की ओर। सेकंड क्वेश्चन देखिए, two partners invested rupees one lakh twenty five thousand, ना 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 वन ट्वेंटी फाइव थाउजेंड ऐसे पढ़ेंगे, and rupees eighty five thousand respectively in a business. They distribute 60% of the profit equally and decided to distribute the remaining 40% as the interest on their capitals. If one partner received rupees 3000 more than the other, then find profit. यदि इस क्वेश्चन का मैप आपको समझ में आता है तो फ्रैक्शनल मेथड से एक बार में बना सकते हैं। मैं इसको पूरा एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन अगर फ्रैक्शनल मेथड का सवाल हो तो मैं थोड़ी सी चर्चा यहां पर कर देता हूं, जिसको आप बिना ज्यादा कुछ किए हुए तुरंत बना सकते हैं। देखिए फ्रैक्शनल मेथड एक्सप्लेन भी कर दूंगा।
कहानी दिए हुए पैसे से शुरू होती है और रुपीज थ्री थाउजेंड मोर है, रुपीज थ्री थाउजेंड मोर है, देखिए। और मोर का जहां तक सवाल है वो कितने का डिफरेंस है, तो आप देखिए 125 और 85 डबल कर दीजिए, 17 एंड 25, 17 और 25 यानी 8 का डिफरेंस है। 8 माने इतना तो 42 माने कितना। और टोटल का जहां तक सवाल है this is 40%, what is 100%। Explain करता हूं, लेकिन जब समझ में आ जाएगा तो आप क्वेश्चन को ऐसे सॉल्व कर पाएंगे। आइए बताता हूं क्या है। टोटल प्रॉफिट का यहां तक सवाल है, टोटल प्रॉफिट हम यहां पर मान लेते हैं कितना, 100%। तो ये लिखा हुआ है क्वेश्चन में दिया हुआ है कि इसका 60% और 40%, देखिए तो इसका 60% जो है वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होता है। कहने का मतलब ऐसे ऐसे 30% और 30%, और ये जो 40% बचता है इसको दो भाग में बांटा जाता है। कैसे? ऐसे ऐसे। इसका रेशियो है 125,000 इस टू 85,000। बताइए, इसको डबल कर दीजिए, 5 से काट दीजिए, जो भी आप समझिए, तो ये 25 इस टू 17 होता है। अगर हम डिफरेंस की बात करें तो वो 8 होता है और सम की बात करें तो वो 42 होता है। यही है, जल्दी बताइए। अब यहां पर आप गौर कीजिए, ये दिया हुआ है रुपीज थ्री थाउजेंड, तो आप बताएंगे कि yes 8 means 3000, 42 means what, और 42 को 40 बोलेंगे तो 100% मीन्स व्हाट। ये दूसरा तरीका हुआ, फ्रैक्शनल मेथड हुआ। 42 का मतलब क्या होगा आप सोचिए, 8 है ना, 2 से कैंसिल कर दीजिए तो 4 हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा 21। 4 का मतलब 3000 का मतलब क्या हुआ, साढ़े सात सौ, साढ़े सात सौ गुना इक्कीस, साढ़े सात सौ गुना इक्कीस, इसको क्या बोलेंगे, साढ़े सात सौ गुना इक्कीस रुपया। मुझे बताइए ये क्या होगा, ये बोलेंगे साढ़े सात हजार का डबल पंद्रह हजार सात सौ पचास, पंद्रह हजार सात सौ पचास ऐसे बोलेंगे। बोलिए इसका मतलब क्या हुआ, रुपीज fifteen thousand seven hundred fifty, तो हंड्रेड परसेंट मीन्स व्हाट।
फोर्टी परसेंट मीन्स दिस, ढाई गुना, ऐसे भी कर सकते हैं, ढाई गुना, ढाई गुना, या फिर इधर से कैंसिल भी कर सकते हैं। बोलिए क्या अच्छा लगता है, चलिए कैंसिल ही कर देता हूँ, ठीक है, कैंसिल कर देंगे, जीरो कैंसिल हो रहा है, है ना, फोर से, फोर से करेंगे, अरे सुनिए ना, फोर से करना है इसको, ठीक है। इसको सोलह सौ अगर मान लें तो चार सौ, और पच्चीस कम है तो सिक्स पॉइंट टू फाइव कम, यानी कि ये three ninety three point seven five, जल्दी बताइए होगा कि नहीं। तो हंड्रेड टाइम्स का मतलब हुआ rupees three nine three seven five, this is answer, ठीक है। आइए आगे बढ़े, अगला सवाल question number three. A, B and C started a business with their investments in the ratio one is to three is to five. Capital का रेशियो तो दे दिया गया। After four months A invested the same amount as before. सुनिए सुनिए सुनिए, यहां पर ये लिखा हुआ है कि ए का इन्वेस्टमेंट है, बी का इन्वेस्टमेंट है, सी का इन्वेस्टमेंट है। जो रेशियो है one is to three is to five है। आई after four months A invested, तो फोर मंथ्स तक तो ये रहा इन्वेस्टेड, और भी ज्यादा कितना, वन के साथ क्या सेम अमाउंट जितना पहले था उतना, जो आगे कंटिन्यू करेगा, ठीक है ना, आगे कंटिन्यू करेगा। बी ने थ्री इन्वेस्ट किया, ठीक है, B as well as C withdrew, तो भाई ठीक है ये तो रहेगा ना आपका फोर मंथ तक, उसके बाद आप विड्रू करते हैं, ओके कितना, हाफ, तो इसका मतलब ये हुआ कि वन पॉइंट फाइव रह जाएगा, ठीक है, जो आगे कंटिन्यू करेगा वन पॉइंट टू पॉइंट फाइव इंटू आगे। तो बिजनेस वन ईयर चला है, इसका मतलब ये एट मंथ्स हुआ, ये भी एट मंथ्स हुआ और ये भी एट मंथ्स हुआ, इस रेशियो में होगा। अब देखिए सिक्सटीन फोर ट्वेंटी रेशियो है ट्वेंटी, ये four into three twelve and and twelve twenty four, और इसका हुआ देखिए five into four twenty and twenty forty, इसको आप कैंसिल कर दीजिए, फोर से फाइव टाइम्स, फोर से सिक्स टाइम्स, फोर से टेन टाइम्स, यानी कि जो रेशियो आया वो five is to six is to ten.
ठीक है, क्लियर? आगे बढ़े, अगला सवाल आइए, question number 4। A and B entered into a partnership with capitals in the ratio four is to five. A and B के कैपिटल का रेशियो दे दिया। After 3 months A withdrew, withdrew 1/4 of his capital. Wait, वो एक काम करते हैं, ए लिखते हैं, बी लिखते हैं। बिजनेस शुरू हुआ है 4 के साथ और ये 5 के साथ, ठीक है। आफ्टर 3 मंथ्स ए विड्रू, तो भाई 3 मंथ्स तक तो पहले रहने देते हैं, और वो 1/4 वापस लेता है, यानी 4 में से 1 वापस लेता है, बाकी कंटिन्यू करेगा। एंड we B withdrew 1/5, यानी ये 3 मंथ्स रहा और फिर वो कितना वापस लेता है, 1/5, जो आगे कंटिन्यू करे। The gain at the end of 10 months, 10 का मतलब 3 है तो ये 7 मंथ्स, और ये 3 है तो 7 मंथ्स। बताइए ये 12 है, 12 है क्या बोलते हैं, 3 है ना, 3 को कॉमन ले लेते हैं तो 7, 7 4 11 ऐसे, और यहां पर देखिए 4 है, यहां पर मल्टीप्लाई कर देते हैं 28 एंड 15 तो 43। मुझे बताइए ये भी 33 है, लिख सकते हैं, चलिए ये 33 है, ओके। 12 और 21 ये हुआ। क्या पूछा गया, the gain at the end of 10 months total, तो टोटल जो है वो क्या है, टोटल है 76 एंड टोटल है rupees 760। A share in this profit, तो ए का शेयर क्या होगा, क्या रुपीज 330 ना होगा, बताइए, होगा ना, into 10 times, into 10 times, ठीक है, क्लियर। आगे बढ़े, जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ते जाएंगे questions मॉडरेट होते जाएंगे और लास्ट में कुछ जबरदस्त questions भी सामने आएंगे। अगला सवाल, question number 5। A, B and C jointly thought of engaging themselves in a business. Okay, it was agreed that A would invest rupees 6,500 for 6 months, B rupees 8,400 for 5 months. ऐसे नहीं पढ़ेंगे, 6,500 पढ़ेंगे, 8,400 पढ़ेंगे, and C rupees 10,000, ना ना ना, 100 100 पढ़ेंगे for 3 months. And wait, वेट वेट वेट, हम लोग ऐसा करते हैं, जहां तक सवाल है ए का, बी का और सी का, तो ये दिया हुआ है कि हम कहते हैं कि sixty five hundred, sixty five hundred का notes, that is for six month, तो into six for one month. B जो है चौरासी सौ, एटी फोर हंड्रेड, फाइव मंथ, तो वन मंथ में इसके बराबर कैपिटल है, और C rupees hundred hundred into three for one month. इसको थोड़ा इजी बना ले, जल्दी बताइए इजी किससे बनाए, तो फाइव से कैंसिल करते हैं पहले, ठीक है, फाइव से थर्टीन, फाइव से और फाइव से ट्वेंटी, और किससे कटेगा, तो ये सिक्स से कटेगा। देखिए सिक्स से कटेगा, सिक्स से और सिक्स से ऐसे, तो जो रेशियो आता है ये क्या आता है, thirteen is to fourteen is to ten, यानी टोटल अगर हम बात करें तो थर्टी सेवन। देखते हैं क्या है आगे। A wants to be the working member, यानी उनको कुछ मिलेगा, for which he was to receive five percent of the profit. The profit earned is given, तो फाइव परसेंट हटा देते हैं। Calculate the share of B in the profit. देखिए देखिए देखिए, जहां तक टोटल का सवाल है, यहां पर ये टोटल क्या होगा, ये होगा थर्टी सेवन। लेकिन रुकिए, सबसे पहली बात यह है कि रुपीज सेवेंटी फोर हंड्रेड इसका जो फाइव परसेंट है वो कितना कितना है, फाइव परसेंट है। देखिए थ्री सेवेंटी, इसको हटा दीजिए थ्री सेवेंटी, तो सेवन थाउजेंड थर्टी बचता है। यही टोटल है। आप गौर कीजिए, this is equivalent to rupees seven zero three zero, और ए का शेयर पूछा है। थोड़ा टफ लग रहा है ना कैलकुलेशन, लेकिन थर्टी सेवन प्राइम है जी, वो अवश्य काटेगा। इसको करते हैं तो one time thirty seven thirty three triple three, triple one का मतलब होता है थ्री टाइम्स, तो ट्रिपल थ्री मतलब नाइन टाइम्स, यानी वन नाइन्टी टाइम्स। और हमसे क्या पूछा है, बी का शेयर पूछा है, तो इंटू वन नाइन्टी। मुझे बताइए इसको आप क्या बोलेंगे, क्या बोलेंगे, टू हंड्रेड बोल दें, ट्वेंटी एट हंड्रेड से वन फोर्टी लैक्स, ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड सिक्सटी होगा कि नहीं?
ठीक है, अगला सवाल आइए, question number 6। A and B enter into a partnership with rupees five fifty thousand and rupees 60,000 respectively. Okay, C joins them after X months, contributing rupees 70,000. रुकिए रुकिए रुकिए, बात करता हूं 50,000, 60,000, 70,000 है, five is to six is to seven बोले, बोलते हैं अच्छा रहेगा। देखिए ए है, बी है और सी है, गौर कीजिए, कैंसिल कर देंगे, five is to six is to seven बोलते हैं, टेन थाउजेंड कैंसिल, दस हजार का नोट, ये पांच ठो, ये छह ठो, ये सात ठो। सी कब ज्वाइन करता है? एक्स मंथ्स के बाद ज्वाइन करता है। आगे क्वेश्चन क्या है, बिजनेस जो चलता है at the end of the year, तो मान लीजिए जैसे कि 12 महीने चला, अगर 3 महीने के बाद आता है तो 9 महीने रहता ना, इसका मतलब ये है ये 12 माइनस एक्स मंथ्स बिजनेस में रहता है, क्योंकि वो एक्स मंथ्स के बाद ज्वाइन करता है। And B leaves X month before the end of the year, year से एक्स मंथ्स पहले छोड़ देता है, तो 12 माइनस एक्स मंथ्स रहा। बढ़िया क्वेश्चन है ये, जल्दी बताइए। और ये पूरे 12 मंथ्स रहता है। क्या दिया हुआ है? If they share the profit in the ratio twenty is to eighteen is to twenty one, then find the value of X. हम लोग फर्स्ट टू से ले लेते हैं, अच्छा है, जरूरी नहीं कि हम लेने चाहें, ज्यादा कैलकुलेशन करने का मन हो तो अंतिम दोनों से ले लीजिए। ये क्या है देखिए, तो five into twelve by six into twelve minus x is equal to twenty by eighteen. जल्दी बताइए ऐसे होगा कि नहीं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि इसको किससे कैंसिल किया जाए। देखिए ये 60 है, 20 से 3 टाइम्स और 3 से और 6 से 3 टाइम्स और ये 3 टाइम्स। जल्दी बोलिए, इसका मतलब ये हुआ कि 12 minus x is equal to 9, that means कि x is equal to 3। Solve करने का वे स्मार्ट होना चाहिए, ऐसे इस तरह से। क्लियर? आगे बढ़े, क्वेश्चन नंबर 7। चलिए, in a business A invest rupees 600 more than B अच्छा दोनों का गैप डिफरेंस दिया हुआ है। The capital of B remained invested for seven and half months while the capital of A remained invested for nine and half month. रुकिए ना, आगे बढ़ने के पहले एक बात है कि ए एंड बी के कैपिटल का रेशियो दिया हुआ है, मैंने कैपिटल का डिफरेंस दिया हुआ है, तो कैपिटल का रेशियो हमें चाहिए, इसके लिए प्रॉफिट और टाइमिंग चाहिए, और हमें दिया हुआ है टाइमिंग बी और ए, यानी हम बात करेंगे कि ये ए है, ये बी है। गौर कीजिए, ये जो टाइमिंग से डिवाइड करेंगे प्रॉफिट को, हमें पता है कि ए का 9.5 मंथ्स है और बी का 7.5 मंथ्स है, सेवन एंड हाफ। क्लियर? क्लियर? अब आगे है, while the capital of A remained, ठीक है, if the total profit is to be rupees 620। देखिए ऐसा है कि सम ऑफ प्रॉफिट्स, हम ऐसे बोल सकते हैं, प्रॉफिट का जहां तक सवाल है थोड़ा ढंग से स्मार्टली करना है। ए एंड बी, हमें मालूम है कि टोटल 620 है और बी को कम मिलता है, तो ए को 140 दे देते हैं। अब बाकी, बाकी 620 में 120 हटाइए, 520 हटाइए, 480, तो उसमें से 240, 240 दोनों को मिलता है। ये प्रॉफिट्स हैं, यानी कि ये 380। मुझे बताइए कि ए का प्रॉफिट है रुपीज 380 और बी का प्रॉफिट है 240, जल्दी बताइए तो कैपिटल क्या हुआ? हम जानते हैं ना कि कैपिटल होता है प्रॉफिट बाय टाइम, इसीलिए तो ये हुआ ना। कैंसिल भी ढंग से करेंगे, इसका डबल 19 होता है, 19 से 20 टाइम्स, तो इससे 40 टाइम्स, इसका 4 टाइम्स होता है 30, 30 से 8 टाइम्स, देखिए ना इसका 4 टाइम्स, 30 से 8 टाइम्स, तो ये 32 टाइम्स। जल्दी बताइए, इसका मतलब ये हुआ कि यानी कि फाइव इज टू फोर निकला, five is to four, difference is one, difference is one, difference जो है वो 1 है, और दिया हुआ है कि डिफरेंस है रुपीज 600। तो क्या पूछा है, इज कैपिटल इज, ए का कैपिटल क्या है, रुपीज 3000। जल्दी बताइए, ओ होगा कि नहीं? Clear? Clear? Question number 7, आइए question number 8। X and Y are partners in a business. X contributed 1/3 of the capital for 9 months and Y received 2/5 of the profit. कितना सुंदर क्वेश्चन है, जरा बताइए, जरा बताइए। 1/3 of the capital for 9 months direct ले सकते हैं ना, पूरे कैपिटल को वन मान के वन थर्ड, तो बाकी हुआ टू थर्ड और फिर प्रॉफिट। ऐसा नहीं करेंगे, स्मार्टली करेंगे। आइए मैं बताता हूँ। सबसे पहली बात यह है कि ये ए है और ये बी है। आप थोड़ा गौर कीजिए, गौर कीजिए, कैपिटल का रेशियो क्या है ये दिखाता हूँ। कैपिटल है कि एक्स और वाई है ना, ये एक्स और वाई है, देखिए ये एक्स है वाई है। कैपिटल का रेशियो है एक्स का वन थर्ड है टोटल, यानी वन है तो टू। और प्रॉफिट का रेशियो क्या है, प्रॉफिट तो y receives टू फिफ्थ, यानी y को टू मिलता है, अगर टोटल फाइव हो तो ये थ्री है। जल्दी बताइए हमसे क्या पूछा है, how long time पूछा है, तो टाइम निकालते हैं ना। टाइम क्या होगा, टाइम होगा प्रॉफिट यानी three by I, three by one is two, two by two, यानी कि देखिए three is to one. Three का मतलब है दिया हुआ कि नाइन मंथ्स दिया है ना, तो वन का मतलब क्या थ्री मंथ्स होगा कि नहीं, जल्दी बताइए। ठीक है, स्मार्टली पूछा है, चीजें आसान हैं लेकिन पूछने का ढंग शानदार है। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर नाइन I. A and B started a business with initial investments in the respective ratio of eighteen is to seven. चलिए इन्वेस्टमेंट का रेशियो तो दे दिया। And after four months from the start of the business A invested two thousand more. सुनिए, चूंकि रुपीस में इन्वेस्टमेंट होता है और पहले से इन्वेस्टमेंट का रेशियो है तो हम eighteen x and seven x मानते हैं। सुनिए, गौर कीजिए, ये ए है और ये बी है, गौर कीजिए, हम मानते हैं ये एटीन एक्स है और बी का जो इन्वेस्टमेंट है वो सेवन एक्स है। सुनिए, after four month from the start of the business A invested two thousand more. दो तरीका है लिखने का। एक लिखने का तरीका है कि आप इसका फैसला कर दीजिए, फिर एटीन एक्स प्लस टू थाउजेंड लीजिए, पर वो अच्छा नहीं है। दो जगह हम एक्स क्यों लें? सबसे अच्छा यही है कि बिजनेस चला है कितने दिन, वन ईयर। इसका मतलब ये है कि ये पूरे बारह महीने रहा और उसके बाद फोर मंथ्स के बाद वो टू थाउजेंड, देखिए टू थाउजेंड इन्वेस्ट करता है तो ये बाकी एट मंथ्स रहा। ऐसे करेंगे, ठीक है, ऐसे करेंगे तो अच्छा रहेगा। उसके बाद बी का देखिए सेवन मंथ सेवन एक्स है, ये भी ट्वेल्व मंथ्स रहा और वो जो कुछ भी कहता है, बी इन्वेस्टेड सेवन थाउजेंड मोर, तो प्लस सेवन थाउजेंड जो आगे रहेगा एट मंथ। जल्दी बताइए। At the end of one year if the profit was distributed among them in the ratio of two is to one respectively, what was the total initial investment? यानी ये टू इज टू वन है। जल्दी बोलिए। लिखते समय हम आसानी से ये काम कर सकते हैं। देखिए ये जो सॉल्व करेंगे, एक बार लिख देता हूँ, ठीक है, अच्छा रहेगा। ये eighteen x into twelve plus sixteen thousand, देखिए लिखते हैं ना जी, जब ऐसा है ही तो टू इंटू तो है seven x into twelve plus fifty six thousand, यही तो। तो सॉल्व करते हैं। देखिए जरा ट्वेल्व को कॉमन ले लेते हैं एक्स वाले में, तो फोर्टीन एक्स और एटीन एक्स, मतलब फोर्टीन एटीन में फोर बचा, ठीक है, four x is equal to ये एक सौ बारह में सोलह घटाइए तो नाइन्टी सिक्स थाउजेंड होगा ना। अब आप इसको कैंसिल कीजिए तो सीधा बोलेंगे बारह चौके अड़तालीस बना छियानवे, टू थाउजेंड, यानी कहने का मतलब कि x is equal to two thousand. पूछा क्या है, आइए इस पर बात करते हैं। पूछा है total, total initial investment, investment of A and B, तो ए इज इक्वल टू क्या होगा बताइए, eighteen x plus seven x, eighteen x plus seven x यानी कि ट्वेंटी फाइव एक्स, यानी कि twenty five into rupees two thousand, यानी कि रुपीज फिफ्टी थाउजेंड। जल्दी बताइए, होगा ना, ठीक है, क्लियर। ये था क्वेश्चन नंबर नाइन। चलिए अब चलते हैं question number ten. A starts a business by investing rupees twenty eight thousand. After two months B joins with rupees twenty thousand and after another two months C joins with rupees eighteen thousand. बड़ा शानदार सवाल है जी, आइए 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 बात करता हूँ। ए बी और सी, देखते हैं क्या है।
थाउजेंड के रूप में है, ट्वेंटी एट थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड ऐसे करके है, तो हम लोग ऐसा करते हैं ना, ट्वेंटी एट बोलते हैं, ठीक है। A starts a business by investing twenty eight thousand का नोट ऐसे बोलते हैं, और आफ्टर टू मंथ्स बी आता है ट्वेंटी थाउजेंड का नोट, और फिर सी ज्वाइन करता है एटीन थाउजेंड का नोट, ऐसे करके बात करते हैं, ठीक है, ऐसे करके बात करते हैं। टू मंथ्स के बाद बी और उसके फिर और टू मंथ्स के बाद देखिए, and after another two months C joins with rupees eighteen thousand. At the end of ten months from the start of the business, B withdraws rupees two thousand. रुकिए रुकिए रुकिए, दो महीने के बाद आया और दस महीने के बाद यानी कुल आठ महीने तक ये रहा। जल्दी बताइए, दो महीने के बाद आया और जब दस महीना पूरा हुआ शुरू से, यानी ये आठ महीने तक रहा, इसके बाद वो क्या करता है, इसका फैसला कर देते हैं। इसके बाद क्या करता है, बी विड्रॉस विड्रॉस टू थाउजेंड यानी एटीन थाउजेंड रह जाता है जो आगे कंटिन्यू करेगा, और सी क्या कंटिन्यू करेगा at the end of the year का मतलब है दस महीने के बाद बाकी दो महीने। अब बताइए मुझे, एंड सी विड्रॉ, सी दस महीने के बाद का मतलब है कि दो और दो चार महीने के बाद आया है, यानी ये छह महीने रहा, और बाकी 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 क्या, सी विड्रॉस टू थाउजेंड, टू थाउजेंड अगर वो वापस लेता है तो सिक्सटीन रह जाएगा, जो कि दस महीने के बाद बात हो रही है तो दो महीने तक है, और एक के बारे में कुछ नहीं कहा गया, ट्वेल्व मंथ्स है ना। शानदार सवाल, इसको कैंसिल करें, कैंसिल करें, किससे कैंसिल करें बताइए। चलिए फोर से कैंसिल कर देते हैं, कुछ तो इजी होगा कैलकुलेशन करने में। फोर से करेंगे थ्री टाइम्स, फोर से करेंगे टू टाइम्स, फोर से करेंगे तो नाइन इजी होगा, फोर से करेंगे तो टू एट, फोर से करेंगे तो यहाँ थ्री और यहाँ पर नाइन, अच्छा ही रहेगा। तो अब आप गौर कीजिए क्या आएगा, ये ट्वेंटी एट इंटू थ्री रखते हैं थोड़ी देर के लिए, और ये क्या आता है फोर्टी नाइन, चलिए इसको फोर्टी नाइन बोलते हैं। Twenty seven and eight thirty five, yes ये कैंसिल होगा सेवन से, five times, seven times, four times, यानी कि जो रेशियो आया वो twelve is to seven is to five का है। जल्दी बताइए, twelve is to seven is to five. ये एक बहुत सुंदर क्वेश्चन, मजा आया होगा आप सबों को। आइए Question number 11, in a business B invest half of the amount invested by A, capital का रेशियो दे दिया, and after 6 months from the start of the business C joins the business with the amount equal to twice of B. हम X मान भी सकते हैं और नहीं भी, हम ऐसे कर सकते हैं। देखिए बात यह है कि चलिए X मान लेते हैं, A है, B है, C। अगर हम मान लेते हैं B invest half of the amount, अगर हम इसको 2x मानते हैं तो ये X होगा। B शुरू करता है। In a business, B invests half of the amount invested by A. After 6 months from the start of the business, C joins, C joins with an amount equal to twice of B's investment, यानी 2x के साथ वो ज्वाइन करता है। देखिए 6 मंथ्स के बाद वो आता है। And after 8 months from the start of the business, B withdraws, यानी कहने का मतलब ये 8 मंथ्स रहता है, ये तो तय है completely. At the end of the year का मतलब है कि ये 6 मंथ्स के बाद आया है तो बाकी 6 मंथ्स रहा और ये शुरू से लेके अंत तक रहा, यानी 12 मंथ्स रहा। चलिए बताइए। उसके बाद सी का शेयर दिया हुआ है प्रॉफिट में, तो आपको बताना है कि टोटल प्रॉफिट क्या है। इसको पहले देखते हैं कैंसिल होगा कि नहीं होगा, बताइए। सबसे पहले हम लोग 4 से कैंसिल करते हैं, 2 टाइम्स 4 से देखिए 2 और ये 3 टाइम्स और 4 से 3। एक्स भी कैंसिल, एक्स तो मानने की जरूरत भी नहीं थी, समझाने के लिए बस लिखा गया था। तो अब आप देखिए कि रेशियो क्या है। रेशियो है six is to two is to three. यहां पर दिया हुआ है C share in the profit, this is equivalent to rupees 2460। तो what was the total profit? Total क्या? टोटल का मतलब 11 means what? 11 means what? देखिए ये कितना टाइम्स है, ठीक है, तो ये भी इंटू 820, और ये तो आप मल्टीप्लिकेशन जानते हैं कि 11 से मल्टीप्लिकेशन क्या होता है। 9020 आंसर, रुपीज 9020, सी द आंसर, ठीक है, क्लियर। और अब आज का लास्ट क्वेश्चन देखिए, मजा आएगा।
A and B started a business by investing rupees 2400 and rupees 3600 respectively. चलिए दोनों का कैपिटल दे दिया। अगर आगे इसी तरह का हो तो हम 2400 का नोट और 3600 का नोट मान सकते हैं। At the end of the fourth month from the start of the business, C joined with rupees X. नहीं, X है ना, तो हम पूरा 100 लेते हैं। आई, ये A है, ये B है और ये C है। हमें पता है कि A ने 2400 के साथ, B ने 3600 के साथ और, और, और 4 मंथ्स के बाद C ने एक्स रुपीज के साथ इन्वेस्ट किया। ठीक है, 4 मंथ के बाद। After 8 months from the start of the business, B withdrew rupees 600। रुकिए, इसका मतलब ये है कि ए और बी ने एक साथ बिजनेस शुरू किया था। 8 मंथ्स के बाद तो ये इंटू 8 रहा, उसके बाद 600 वापस लेता है तो 3000 रह जाएगा, जो कि आगे कंटिन्यू करेगा। ठीक है, बस इतना ही है, 600। अब आप जरा गौर कीजिए क्या कहा गया था। बिजनेस कितने दिन चला है? बिजनेस चला एनुअल प्रॉफिट पूरे एक साल, तो 8 महीने तक ये है तो 4 महीने तक ये रहा। सी 4 महीने के बाद ज्वाइन करता है, यानी कि ये बाकी 8 मंथ्स रहता है और ये पूरे साल भर रहता है। यही रेशियो है। अब आप देखिए किससे कैंसिल करेंगे, क्या 8 से कैंसिल करें, 8 से कैंसिल करें या ना करें? चलिए अभी नहीं करते। If C share is rupees 8000 in the annual profit of rupees this, annual profit को हम लोग कुछ ऐसा करते हैं, एनुअल नहीं करते, हम लोग बोलते हैं, सुनिए, हम लोग बोलते हैं ए और बी प्लस सी, तो थोड़ा काम आसान हो जाएगा। देखिए बी प्लस सी ऐसे, तो A plus B, A plus B, C का प्रॉफिट दिया है ना, यहां पर सी का प्रॉफिट दिया हुआ है, तो सी और ए प्लस बी ऐसे बोलते हैं। तो गौर कीजिए सी क्या है, एट एक्स बाय, इस टोटल को करना है। टोटल हम कर सकते हैं, जरा गौर कीजिए, या कॉमन भी ले सकते हैं, जैसा मर्जी। चलिए मल्टीप्लाई कर देते हैं। अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो ये 12 का स्क्वायर होता है 144, 288, 288, डबल जीरो ऐसे लिख सकते हैं, प्लस ए प्लस बी। इसको कैसे करें ये बताइए। इसको ऐसे करते हैं, सुनिए, फोर रहने देते हैं, ये बहत्तर सौ चार बोल देते हैं। बहत्तर सौ का मतलब दस हजार दो सौ गुना चार, दस हजार दो सौ गुना चार मतलब चालीस हजार आठ सौ। ये तो मन में ही हो गया और आसानी से। और रेशियो क्या दिया हुआ है, तो देखिए रेशियो है कि सी का शेयर है एट थाउजेंड और टोटल शेयर है twenty two thousand five hundred. Eight हटा दीजिए, फोर्टीन थाउजेंड फाइव ये आता है। गौर कीजिए इसको क्या करें, ठीक है। इसका जब सम करेंगे, इधर देखिए, इसके अलावा ये एट से टेन टाइम्स कटता है। यही नहीं, इसको भी थोड़ा और इजी कर लेते हैं कि फाइव से भी ये टू टाइम्स कटता है और फाइव से ट्वेंटी नाइन टाइम्स कटता है। इसको क्या करें तो अट्ठाईस हजार और चालीस हजार, अड़सठ हजार हुआ और सोलह सौ यानी उनहत्तर हजार, sixty nine thousand six hundred. Twenty nine एक ऐसा नंबर है, क्या वो काटेगा? सोचिए जरा, ट्वेंटी नाइन तो काटेगा ही काटेगा, नहीं काटे ये हो ही नहीं सकता। उनतीस दूना अंठावन और उनतीस चौके एक सौ सोलह, चौबीस सौ। इसका मतलब ये हुआ कि एक्स का जो वैल्यू आया वो रुपीज फोर्टी एट हंड्रेड आया। कैलकुलेशन है जो सही तरीके से करना है तो आप आसानी से ये काम कर सकेंगे। बोलिए कैसा लगा, मजा आया कि नहीं? मुझे पूरी उम्मीद है कि इस सेशन को आपने एंजॉय किया होगा। हर चैप्टर पर मैं चाहता हूं कि इस तरह के बड़े वीडियो बना करके जो वैरायटी ऑफ questions हैं वो आपको दूं। Okay, all the best, bye.